प्रोफेसर
देखिए, अमेरिका में जो अभी इन्फ्लेशन है वो 18.4 प्रतिशत के आसपास है। ब्रिटेन में जो अभी इन्फ्लेशन है वो 9.6 प्रतिशत के आसपास है।
दोनों का पर कैपिटा इनकम भी बता दीजिएगा।
एक मिनट बता दूंगा, वो भी बता दूंगा, वो बता दूंगा।
वो नहीं बताएंगे।
भूल जाएंगे।
भारत का 7.4 प्रतिशत है। देखिए, कोई ऐसे नरेंद्र मोदी नहीं बन जाता है। आप 1990 का दशक याद कर दिए, उस समय चार धाराएं काम कर रही थी और एक दूसरे के विरोध में क्या थे। एक तो इस देश में सांस्कृतिक राष्ट्रवाद की धारा थी, दूसरा सामाजिक न्याय की धारा थी, जो दोनों आपस में संघर्ष कर रहे थे उस समय। उसी समय 1990 के दरमियान ही आपको पूरी दुनिया में ग्लोबलाइजेशन का एक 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 धारा चला और भारत के अंदर ग्लोबलाइजेशन भी था और स्वदेशी भी था।
हम्म।
ये चार धाराएं आपस में टकरा रही थी। ये नरेंद्र मोदी, ये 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 जो है वो अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार के समय भी थी और मनमोहन सिंह के सरकार में।
जी।
नरेंद्र मोदी जी ने उन चारों धाराओं को एक साथ खड़ा कर दिया है, इसलिए वो आज के दिन में इतने विश्व भर में और भारत में इतने पॉपुलर प्रधानमंत्री हैं। कैसे मैं बताता हूं। ये वो प्रधानमंत्री है जो अयोध्या में जाकर के मंदिर निर्माण के लिए शर्मिंदा नहीं होता है, भभूत लगा करके यदि बैठ जाता है मंदिर में तो वो शर्मिंदा नहीं होता है, वो पंडित नेहरू की तरह कि हम नहीं जाएंगे। सामाजिक न्याय के लिए शौचालय से लेकर के, जैसा कि अभी उन्होंने कहा, मैं उसकी उसकी पुनरावृत्ति नहीं करता हूं, लेकिन जितना सामाजिक न्याय के लिए इस देश में गरीबों की महिलाएं सूर्यास्त का इंतजार करती थी अपनी इज्जत बचाने के लिए, क्योंकि उनको शौचालय नहीं था, वो सूर्यास्त का इंतजार करती थी कि वो कब सूर्यास्त हो कि हम बाहर पखाना के लिए जाएं।
दीवार बनवा दो।
वो चीजें यहाँ के चीजों को देखो, उस सारी चीजों को जो किसी ने खत्म किया, सामाजिक न्याय के आधिकारिक तौर पर जिसको एम्पावर किया वो नरेंद्र मोदी थे। इसलिए मैंने कहा।
ठीक
तीसरी बात, ग्लोबलाइजेशन को भी उतनी ही सहजता से उठाया और पूरी दुनिया में यदि आज पांचवी इकोनॉमी बन जा रही है तो कोई ऐसे नहीं है कि ये यादवी समाजवाद से नहीं पांचवी इकोनॉमी बन गई है, वो वाकई वाकई
अब इसमें कास्ट कहाँ से आ गया?
ठीक है, ठीक है, ठीक है, जल्दी से
आप anjana ji, anjana ji,
पांचवा
एक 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 मिनट, एक
जल्दी से
anjana ji, anjana ji,
मिनट, एक
कुछ सवाल लेने हैं
पांचवा
ऑब्जेक्शन है,
मुझे, कुछ सवाल लेने हैं
मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट,
ऑब्जेक्शन है। आप नहीं,
जल्दी से
एक मिनट, एक
एक, एक और
anjana ji, anjana ji, anjana ji, एक मिनट, एक मिनट, anjana जी, एक मिनट, एक मिनट, anjana जी, anjana जी, anjana जी,
मिनट, एक मिनट, एक मिनट। नहीं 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 सर, थोड़ा थोड़ा सवाल, थोड़ा जवाब ले लीजिए
एक सेकंड सर, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड सर, सवाल, सवाल, सवाल।
anjana जी, anjana जी, anjana जी, सुन लीजिए, जात
जरा हमारा भी
भदौरिया जी,
की बात कर रहे
सुनिए,
भदौरिया जी, भदौरिया जी,
हैं, ये जात की बात करना
जरा हम भी जवाब
थोड़ा सा रुक जाओ।
अच्छा लगता है क्या? आप टोकिए ना, ये जात की बात करना अच्छा लगता है क्या?
हाँ ठीक है, अब सवाल सुन लीजिए, बच्चों के सवाल सुन।
हम हिंदुस्तान की बात करने आए हैं। प्रधानमंत्री जी सभी जाति धर्म के हैं कि नहीं?
अ, सर मेरा सवाल आपसे है कि आप कह रहे हैं Modi ji divider and chief है, लेकिन जब 2004 से लेके 2014 तक देश की राष्ट्रपति भवन में इफ्तार पार्टी होती थी तब तो सेकुलरिज्म खतरे में नहीं था, लेकिन जब वही मोदी जी 5 अगस्त 2020 को अयोध्या के राम मंदिर में भूमि पूजन करने जाते तब सेकुलरिज्म खतरे में हो जाता है, तब वो हिंदू मुसलमान करते हैं।
अच्छा ठीक है, किसने बोल दिया?
किसने बोल
तो
किसने बोल दिया?
दिया?
ये कैसा हिंदू मुसलमान
किसने
किसने बोल दिया?
हुआ?
बोला?
किसने बोला?
अरे
आप लोगों ने बोला था, अखिलेश
किसने बोला?
कब बोला? कौन
यादव कहते हैं जो मंदिर
बताओ
बोला और कब
जाएगा।
बताओ नाम बताओ।
बोला?
शरद पवार कहते हैं कि कोरोना पे ध्यान दीजिए, मंदिर मत जाइए,
सर डांटिए मत,
अरे
मंदिर मत दिया।
बच्चा है, आपने डिवाइडर इन चीफ पूछा, डांटिए मत, स्टूडेंट है।
अरे अरे भाई साहब देखिए नहीं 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 नहीं, आप उसका जवाब दे रहे उसका देखिए कोई देखिए देखिए एक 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 पहली बात तो जो है नहीं नहीं एक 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 अरे भाई मैं
हाँ, सब सब कॉलेज के मीडिया स्टूडेंट्स है। डिवाइडर इन चीफ आपने कहा, उस पर उसका प्रश्न है। हम्म, बैठ जाइए।
उनसे जवाब देता हूँ। देखिए पहली बात तो जो है राम मंदिर का निर्माण सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के तहत हो रहा है, किसी पॉलिटिकल पार्टी का नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शंस है, उसके तहत हो रहा है। और किसी भी ने जो है किसी भी ने ये नहीं कहा कि आप मंदिर मत जाओ, मस्जिद मत जाओ, मस्जिद मत जाओ, गुरुद्वारा मत जाओ और कहीं अपने अपने रिलीजियस प्लेसेस पे मत जाओ। लेकिन आप जो है ये रिलीजन फॉलो करने वाले कोई भी हो, मैं मुसलमान हूँ और कोई हिंदू और कोई सिख है, कोई दूसरे मजहब के लोगों को जो हम नीचा दिखाने का काम मत करो। दूसरे मजहब के लोगों के खिलाफ जो हम पूरा एक वेनमस पॉइजनस वातावरण क्रिएट करने का काम मत करो, खासकर अगर आप एक पॉलिटिशियन हैं, एक मंत्री हैं, एक चीफ मिनिस्टर हैं, एक प्रधानमंत्री हैं। नब्बे की दशक बात कर रहे थे और सीधा बोले कि जो है यहाँ पे ग्लोबलाइजेशन की बात हुई, तो नब्बे के दशक में किसने स्टार्ट किया था, किसने वो स्ट्रांग रिफॉर्म्स लाए थे? जब मनमोहन सिंह साहब कहाँ थे, नरसिम्हा राव साहब कहाँ थे, प्रधानमंत्री थे ना जब नरसिम्हा राव साहब,
नरसिम्हा राव। हाँ मनमोहन नरसिम्हा राव।
उस प्रधानमंत्री को तो आपने साइडलाइन कर दिया।
जब मनमोहन मनमोहन सिंह मनमोहन सिंह थे, अरे भाई जब मोदी जी कहाँ थे, जब नब्बे के दशक में मोदी जी कहाँ थे?
अरे भाई नरसिंहा नरसिंहा राव को तो आप लोग कांग्रेस में गिनते भी नहीं है।
मोदी जी 2014 के बाद आए हैं ना, 2014 के बाद आए।
ठीक है,
आपकी जो आपकी
नरसिंहा राव को तो गिनते भी नहीं है आप
एक एक
जो फाइनेंस
लोग।
प्लीज मिस्टर रागी प्लीज बीच में नहीं।
मिनिस्टर आपकी जो फाइनेंस मिनिस्टर जो कहती है कि जो हम रिसेशन आएगा ही नहीं, रिसेशन आएगा ही नहीं।
हाँ
जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे, जब दुनिया भर में रिसेशन हो रहा था, दुनिया भर से लोगों को, हमारे देश के नौजवानों को नौकरियों से निकाल निकाल के वापस हिंदुस्तान भेजा जा रहा था। हिंदुस्तान में रिसेशन नहीं था, हिंदुस्तान में कटौती नहीं हो रही थी, क्योंकि
ठीक है, चलिए अगला सवाल।
आ, मेरा सवाल कांग्रेस प्रवक्ता जी से ही है,
मनमोहन सिंह जी और कांग्रेस की सरकार जिस तरह का, का इकोनॉमी का फाउंडेशन डाले था उसके वजह से था।
सब आपका भी सवाल कांग्रेस से है। अच्छा, किसी का यहाँ पर सवाल bjp से है? ठीक है, एक एक करके आइएगा, जल्दी से पूछिए, मैं बुलाऊँगी तब, एक साथ नहीं।
क्यों
हाँ,
क्यों 2014 से पहले कभी भी डिफेंस एक्सपोर्ट्स नहीं हुए? क्यों 2014 से पहले कभी भी हमारे एक्सपोर्ट्स 400 करोड़ प्लस नहीं, सॉरी 400 बिलियन प्लस नहीं गए हैं? और क्यों हमेशा इंपोर्ट होता था डिफेंस इक्विपमेंट्स एवरी टाइम जब भी हम लेते थे उनसे? आ, उससे पहले कभी भी कुछ नहीं हुआ है। और अभी जो आप लोग बोलते हैं कि आ, मोदी जी नहीं कर रहे, मोदी जी नहीं कर रहे, तो कौन कर रहे हैं फिर आपके हिसाब से? आठ साल के अंदर नहीं हुआ तो सत्तर साल में क्या हुआ था, मुझे ये बता दीजिए।
सत्तर सत्तर साल में सत्तर साल में जो हुआ था, मैं अब बिल्कुल दोहराना नहीं चाहूंगा। आईएम की बात नहीं करूंगा, आईएम की बात नहीं करूंगा, पीएसयू की बात नहीं करूंगा।
bjp से किसका सवाल है? आप आइए।
जितने पीएसयू से बेच रहे हैं वो कांग्रेस पार्टी और अलग अलग सर, पार्टियों की जो सरकारें थे उसके टाइम पे जो बनाया गया था, उन तमाम चीजों में नहीं जाऊंगा। मैं ये कह रहा हूं कि भाई आप आठ साल से आपने क्या किया?
हाँ
आपने सत्तर साल पैंसठ साल बनाम आठ साल आपने बना के जो लिखा है, आपने जो लगातार ये कह रहे हैं कि साठ साल पैंसठ साल सत्तर साल में कुछ नहीं हुआ, तो अब जो कुछ भी हो रहा था भाई अब क्या ऐसा हो रहा वो बताइए।
हम्म।
अभी भाई हमारे रागी जी कह रहे थे कि पांचवा economic power in the world, क्यों हो रहा पांचवा economic power in the world? पर पर कैपिटा इनकम इंग्लैंड का, यूके का क्या है और हमारा क्या है, जो यूके से तुलना करते हैं।